Velocity selector एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है या फिर हम लोग बोल सकते हैं एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि फिल्ट्रेशन का काम करता है। किसको फ़िल्टर करता है? चार्ज पार्टिकल को फ़िल्टर करता है। और जो चार्ज पार्टिकल को जो फ़िल्टर करता है वो चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी के रेस्पेक्ट में। इसलिए जो इंस्ट्रूमेंट है इसको हम लोग बोलते हैं वेलोसिटी सिलेक्टर, क्योंकि जो फ़िल्टर करता है या फिर जो चार्ज पार्टिकल जिनकी एक डिजायर्ड वेलोसिटी है उसी को ये फ़िल्टर कर पाएगा। फॉर एग्जाम्पल ये वेलोसिटी सिलेक्टर में हम लोग चूज़ कर लेते हैं वी वन वेलोसिटी, और ये वेलोसिटी सिलेक्टर में अगर वी वन वेलोसिटी वाले अगर चार्ज एंटर करते तो जो चार्ज पार्टिकल होंगे वो फिल्टर होके निकल जाएँगे। और चार्ज पार्टिकल जिनकी वेलोसिटी वी वन से ज़्यादा या फिर कम है वो वाले जो चार्ज पार्टिकल होंगे वो फिल्टर नहीं हो पाएँगे, वो इलेक्ट्रिक फील्ड या फिर मैग्नेटिक फील्ड में रिसाइड कर जाएँगे। तो कंस्ट्रक्शन के बारे में हम अगर अगर हम लोग बात करें वेलोसिटी सिलेक्टर के, तो मैग्नेट यूज़ करते हैं हम लोग, नॉर्थ पोल वाला मैग्नेट, साउथ साउथ पोल वाला मैग्नेट। मैग्नेट की वजह से बनती है मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स, और ये मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हम लोग इंट्रोड्यूस कराते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। तो अगर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड इंट्रोड्यूस कराना है तो हम लोग यूज़ करते हैं दो प्लेट्स, एक प्लेट पॉजिटिव प्लेट होती है और एक नेगेटिव प्लेट होती है, और वो प्लेट के साथ कनेक्ट कर देते हैं पोटेंशियल डिफरेंस। पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से बनती है इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ लाइन्स। यहाँ पर अगर हम लोग देखें इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ लाइन्स जो है वो परपेंडिकुलर है मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स के साथ। और यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये चार्ज पार्टिकल है, ये है चार्ज पार्टिकल, ये चार्ज पार्टिकल एंटर करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में। हम लोग चूज़ कर लेते हैं V one velocity velocity selector में, तो जो भी चार्ज पार्टिकल जिनकी वेलोसिटी वी वन है वो वाले चार्ज पार्टिकल फिल्टर हो जाएंगे, और चार्ज पार्टिकल जिनकी वेलोसिटी वी वन से कम है या फिर ज़्यादा है वो वाले जो चार्ज पार्टिकल हो गए वो फिल्टर नहीं हो पाएंगे। तो इस ऐसा क्यों होगा इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कुछ इस तरीके का है, लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड की तरफ, और जो इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ लाइन्स का जो डायरेक्शन है वो वर्टिकल है या फिर हम लोग बोल सकते हो परपेंडिकुलर है मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स के साथ। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड रिसाइड कर रही है तो चार्ज पार्टिकल पर दो फोर्सेज एक्ट करेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स। तो जो मैग्नेटिक फोर्स होगा वो डिपेंड करेगा चार्ज का मैग्नीट्यूड और चार्ज की वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ, और जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होगा डिपेंड करेगा चार्ज का मैग्नीट्यूड कितना और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी है। यहाँ पे ये क्लियरली प्रूव है कि अगर वेलोसिटी अगर ज़्यादा होती है, यहाँ पर हमने वी वन वेलोसिटी इसलिए कंसिडर किया है क्योंकि वेलोसिटी सिलेक्टर में हमने वी वन वेलोसिटी चूज़ किया है। तो यहाँ पर ये कम्प्लीटली प्रूव है कि अगर वेलोसिटी ज़्यादा होगी तो जो मैग्नेटिक फोर्स होगा वो ज़्यादा होगा, और वेलोसिटी कम होगी तो जो मैग्नेटिक फोर्स होगा वो होगा कम। तो चार्ज पार्टिकल जिनकी वेलोसिटी वी वन से ज़्यादा है तो उस पर मैग्नेटिक फोर्स ज़्यादा एक्ट करेगा। मैग्नेटिक फोर्स ज़्यादा एक्ट करने की वजह से और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कम एक्ट करने की वजह से वो जो चार्ज पार्टिकल होगा नीचे कहीं आके एक्यूमुलेट कर जाएगा और फिर नीचे कहीं आके रिसाइड करेगा। ऐसा क्यों, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। सिमिलरली चार्ज पार्टिकल जिनकी वेलोसिटी वी वन से कम है, वी वन से कम है तो इसका मतलब जो मैग्नेटिक फोर्स होगा वो कम होगा, मैग्नेटिक फोर्स कम होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से ज़्यादा होगा, तो वाला जो चार्ज पार्टिकल होगा वो ऊपर कहीं जाके रिसाइड कर जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग देखें चार्ज पार्टिकल जिन पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ज़्यादा एक्ट कर रहा है तो वो जो चार्ज पार्टिकल होगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ लाइन्स की डायरेक्शन में ट्रैवल करेगा और ऊपर कहीं जाके एक्यूमुलेट कर जाएगा। तो कुछ इस तरीके से वेलोसिटी सिलेक्टर काम करता है।
सिमिलरली चार्ज पार्टिकल जिनकी वेलोसिटी v1 है, तो चार्ज पार्टिकल जिनकी वेलोसिटी v1 है वो वाले चार्ज पार्टिकल पर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और जो मैग्नेटिक फोर्स का जो रेशियो होगा वो सेम होगा, या फिर हम लोग ऐसा बोल सकते हैं जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और जो मैग्नेटिक फोर्स है दोनों का जो मैग्नीट्यूड होगा वो सेम होगा, जिसके वजह से जो रिजल्टेंट फोर्स होगा या फिर जो नेट फोर्स होगा वो होगा ज़ीरो, और वो वाला जो चार्ज पार्टिकल होगा वो फिल्टर होके निकल जाएगा। तो ये जो पूरा जो डिटेल है मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया हूँ, you can read if you want to read it, यहाँ पर मैंने पूरा एक्सप्लेन किया हूँ। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, फिर से हम लोग क्विक रिवाइज कर लेते हैं। चार्ज पार्टिकल जिनकी वेलोसिटी v1 से कम है उस पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ज़्यादा एक्ट करेगा, मैग्नेटिक फोर्स कम एक्ट करेगा। और सिमिलरली चार्ज पार्टिकल जिनकी वेलोसिटी v1 से ज़्यादा है तो वो चार्ज पार्टिकल पर मैग्नेटिक फोर्स ज़्यादा एक्ट करेगा और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कम एक्ट करेगा। चार्ज पार्टिकल जिन पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स का मैग्नीट्यूड सेम होगा वो वाले जो चार्ज पार्टिकल हो गए फिल्टर होके निकल जाएंगे। क्यों, उसके बारे, उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एक्ट करेगा चार्ज पार्टिकल पर वो डिपेंड करेगा चार्ज का मैग्नीट्यूड कितना है और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी है, और जो मैग्नेटिक फोर्स एक्ट करेगा डिपेंड करेगा चार्ज का मैग्नीट्यूड, वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ। क्यू क्यू अगर हम लोग दोनों साइड से कैंसिल करते हैं तो हमें कुछ इस तरीके का इक्वेशन मिलेगा V one is equal to E over B. तो इक्वेशन हमें कंप्लीटली ये इंडिकेट कर रहा है चार्ज पार्टिकल जिन पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स दोनों का रेशियो सेम है वो वाले जो चार्ज पार्टिकल हो गए वो फिल्टर होके निकल जाएंगे, और वो वाले जो चार्ज पार्टिकल है वो है वी वन वाले charge particle. As per the equation V one is equal to E over B, the charge whose velocity is equal to the ratio of electrostatic force and magnetic force, and magnetic force, this is not magnetic field and neither this is electric field. Electrostatic force and magnetic force will come out और will get filter. तो कुछ इस तरीके से वेलोसिटी सिलेक्टर काम करता है।